इत छात्रों के स्टार्टअप ने बनाई पंद्रह हजार से कम के लैपटॉप की कंपनीएनबीटी न्यूजडेस्ककरना है, क्रिएट भी करना है, कंटेंट क्रिएट करने में असाइनमेंट करना, नोट्स बनाना, पंद्रह हजार का, का लैपटॉप जो एंड्रॉयड गूगल सर्च करना, होमवर्क, प्रोजेक्ट की तरह काम करे और फायदा लैपटॉप प्रेजेंटेशन जैसे कामों के लिए लैपटॉप का दे। और दिल्ली से पढ़कर निकले जरूरी डिवाइस है। दो छात्रों ने प्राइमबुक नाम से डिवाइस निकाली है ताकि हर स्टूडेंट को पढ़ाई के लिए लैपटॉप मिल सके। क्या है ये कंपनी और यह आइडिया? हमने बात की प्राइमबुक के सीआई और को फाउंडर चित्रांशु महंत से। वह बताते हैं कि हमारी जर्नी शुरू होती है 2015 में, जब 2015 में हमारे अंदर ये बात आ गई थी कंटेंट क्रिएट करने में असाइनमेंट करने, नोट्स बनाने जैसे कामों के लिए लैपटॉप जरूरी डिवाइस है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर काम करना है। डिवाइस बनाने का सोचा बच्चों के लिए, पता चला कि ऐप इकोसिस्टम है, जो भी ऐप, कंटेंट आदि हैं, ये सब एंड्रॉयड फर्स्ट हैं। हमने बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स बनाने के बाद हमें नाम मिला, मार्केटिंग हो गई। अभी दो मॉडल हैं, prime book lite rock chip processor पर, वाईफाई पर, बी दो बी और प्राइम बुक चार जी सिम पर भी चलता है, जिसे हम 10 मार्च को लॉन्च कर रहे हैं। ग्यारह दशमलव पाँच इंच स्क्रीन है, H D I P S panel है, रबर कोटेड बॉडी है, दो U S B three point O port, mini H D M I port और दो एम पी कैमरा है। फुल साइज की बोर्ड दिया गया है, सिम कार्ड से कॉलिंग भी कर सकते हैं। भारतीय ऐप इकोसिस्टम पर, पर हमारा फोकस है। प्राइम बुक का खुद का ऐप स्टोर है जिसमें पचास हजार से ज़्यादा ऐप हैं। हमने ये टेस्ट करने के लिए कि लोगों को कैसा लगता है, मार्च 2019 में हमने इसे रिलीज से हमने एक टेक्नोलॉजी बनाई जिसमें एडमिन या पेरेंट रिमोट से डिवाइस मैनेज और हमारे को फाउंडर अमन वर्मा का सोचा लैपटॉप की प्रोडक्टिविटी और किया, जिसे कोई भी ट्राई कर सकता है, कर सकता है। हमने इसे tech tablet made in India solution दिया। हम और दिल्ली के फाइनल ईयर में थे। हमें एंड्रॉयड ऐप का इकोसिस्टम और शुरुआत रिलीज होते ही इसे ज़बरदस्त रिस्पॉन्स कंपनियों को बेची। अक्टूबर नवंबर 2022 लगा कि लैपटॉप बच्चों की लाइफ में जो हुई प्राइम ऑपरेटिंग सिस्टम की, जो मिला। यूट्यूब और ब्लॉग्स में हमारे बारे तक हमने प्राइम बुक लाइट को लॉन कमाल कर सकता है, वह न स्मार्टफोन और न टैबलेट कर सकती है। बच्चों को एजुकेशन में सिर्फ कंटेंट कंज्यूम नहीं, लैपटॉप पर चले और एंड्रॉयड का फ़ायदा दे। एक साल में हमने प्राइम्यूज का वर्जन वन बना लिया था जो फ्री वर्जन है। में बात होने लगी, बच्चों को पढ़ाई से जुड़े ऐप ही देना चाहते हैं, लैपटॉप फॉर लर्निंग के तौर पर इसे किया, जोरदार रिस्पॉन्स मिला। इसे हमने पेश करेंगे, प्रीलोडेड कंटेंट दे रहे हैं। फिर शुरुआत हुई प्राइम बुक की। एजुटेक कंपनियों, स्कूलों, एनजीओ आदि मोबाइल डिवाइस मैनेजमेंट एमडीएम नाम को बेचा। जनवरी में शार्क टैंक में आने क्लास एक से लेकर बारहवीं तक की पढ़ाई का कंटेंट देंगे।